दोस्तों आज मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप Bluetooth के माध्यम से किसी भी डेटा को, चाहे वो फोटो हो, वीडियो हो, म्यूजिक हो या कोई फाइल हो, उसे कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं दोस्तों। चाहे आप मोबाइल से कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं या कंप्यूटर से मोबाइल में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं या कंप्यूटर से कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, सारे चीज़ों को मैं डिटेल से बताता हूं दोस्तों प्रैक्टिकल करके। तो दोस्तों यदि आप सीखना चाहते हैं यानी कि Bluetooth के द्वारा किसी भी डेटा का लेन देन करना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखें दोस्तों। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम उमेश कुमार, आप देख रहे हैं Riyansh tech. Riyansh tech में आपका स्वागत है। तो दोस्तों Bluetooth के माध्यम से किसी भी डेटा का लेन देन करने से पहले आपको है सो दो चीज़ चेक कर लेना है दोस्तों अपने कंप्यूटर में। पहला चीज़ आपको देखना है कि आपके कंप्यूटर में Bluetooth का सपोर्ट दिया गया है कि नहीं दिया गया है, और दूसरा चीज़ आपको चेक करना है कि आपके कंप्यूटर में Bluetooth ड्राइवर इंस्टॉल है कि नहीं है। यदि ड्राइवर इंस्टॉल नहीं रहेगा तो फिर वर्क नहीं करेगा, कनेक्ट ही नहीं होगा। तो दोस्तों यदि आपका ये दोनों चीज़ मिसिंग है तो मैंने इसका अलग से वीडियो बना दिया है दोस्तों, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहां पे जाके आप इन दोनों वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद ही आप है सो कनेक्ट कर पाएंगे। पहला चीज आपको चेक कर लेना है कि ड्राइवर है कि नहीं है, दूसरा चीज चेक कर लेना है कि Bluetooth का सपोर्ट दिया गया है कि नहीं दिया गया है। उसके बाद ही आप है सो किसी भी डेटा का लेन देन कर सकते हैं। तो मेरे कंप्यूटर में ये दोनों चीज है, तो चलिए मैं आपको डायरेक्ट कनेक्ट करके और डेटा को ट्रांसफर करके दिखाता हूं दोस्तों। तो दोस्तों Bluetooth के द्वारा किसी भी डेटा का लेन देन करने से पहले सबसे पहले आपको चेक कर लेना है कि आपके कंप्यूटर में Bluetooth का सपोर्ट दिया गया है कि नहीं दिया गया है। यदि दिया गया है तो ठीक है दोस्तों, नहीं दिया गया है तो सबसे पहले आपको इस तरह का ब्लूटूथ वाईफाई अडाप्टर को परचेज कर लेना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद इसका जो ड्राइवर होता है उसे आप इंस्टॉल कर लें। तो ये सारा चीज़ मैंने अलग वीडियो में बता दिया है, तो आप उस वीडियो को देख लीजिए, आपको सारा चीज़ समझ में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसको आपको कंप्यूटर में लगा देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी कोई भी Bluetooth का आइकन नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे मैं इसे जैसा ही अपने सी पी यू में लगाऊंगा यहाँ पे Bluetooth का आइकन आ जाएगा। मैं कंप्यूटर से अपने मोबाइल को कनेक्ट करके डेटा को ट्रांसफर करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैं लगाता हूँ इसे ब्लूटूथ वाईफाई अडाप्टर को। तो देखिए यहाँ पे अभी Bluetooth का आइकन नहीं है, तो मैं जैसे ही लगाऊंगा तो यहाँ पे Bluetooth का आइकन आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे Bluetooth का आइकन आ गया दोस्तों। उसके बाद आपको करना क्या है दोस्तों, अपने मोबाइल में आपको Bluetooth को ऑन कर देना है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ से मेरा Bluetooth इस तरह ऑफ था तो मैंने यहाँ से Bluetooth को ऑन कर दिया, ये मेरे पीसी का नाम यहाँ पे आ गया। तो मोबाइल में हो गया Bluetooth ऑन। उसके बाद आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे इस आइकन पे आपको कर देना है क्लिक, राइट क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है शो Bluetooth डिवाइसेस, यहाँ पे आप क्लिक करें दोस्तों तो यहाँ पे आपका जो मोबाइल का Bluetooth है वो ऑन हो चुका है। तो यहाँ पे दिखा देगा। तो आपका जो भी मोबाइल है, जैसे मेरा ये वाला है मोटो ई फोर प्लस, तो इसी में क्लिक करना पड़ेगा। तो आपका जो भी मोबाइल है उसी में आप राइट क्लिक करें। उसके बाद आपको यहाँ पे कनेक्टिंग यूजिंग में क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक्सेस पॉइंट में कर देना है क्लिक। उसके बाद यहाँ पे अभी कनेक्टिंग लेगा, देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्शन सक्सेसफुल बता दिया, यानी कि मेरा जो कंप्यूटर है मोबाइल है ये दोनों आपस में अब कनेक्ट हो चुका है। अब मैं किसी भी डेटा का लेन देन कर सकता हूँ। तो कनेक्ट हो गया। तो चलिए मैं अपने कंप्यूटर से किसी भी डेटा को मोबाइल में सेंड करके दिखाता हूँ। उसके बाद मोबाइल से कंप्यूटर में भी सेंड करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले कंप्यूटर से मोबाइल में सेंड करके दिखाता हूँ। तो सेंड करने के लिए वापस यहाँ पे ब्लूटूथ के आइकन पे कर देना है क्लिक, राइट क्लिक करना है या आप लेफ्ट क्लिक भी कर सकते हैं, तो ये ऑप्शन खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है सेंड ए फाइल, क्योंकि मैं कंप्यूटर से मोबाइल में सेंड करना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्लिक करना है सेंड ए फाइल में। उसके बाद यहाँ पे आपको देखना है कि आपका मोबाइल कौन सा है। जैसे मेरा मोबाइल ये वाला है तो इसमें कर देना है क्लिक। उसके बाद कर देना है नेक्स्ट। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना ब्राउजर में। उसके बाद आप जो भी चीज़ सेंड करना चाहते हैं, फोटो, वीडियो, म्यूजिक, डॉक्यूमेंट, उसी में आपको क्लिक करना है, यानी कि उसको खोजना है। तो चलिए मैं यहाँ से एक फोटो सेंड करके दिखा देता हूँ, क्योंकि फोटो जल्दी सेंड होता है। चलिए मैं इस फोटो को सेंड करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैंने इस फोटो को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर देना है ओपन में, ये फोटो यहाँ पे आ गया। उसके बाद यहाँ से कर देना है नेक्स्ट। तो यहाँ पे देखिए सेंड हो रहा है, मेरे मोबाइल में भी यहाँ पे दिखा दिया, एक्सेप्ट करने का मैसेज आया, तो यहाँ से कर देना एक्सेप्ट। तो देखिए यहाँ से सेंडिंग स्टार्ट हो गया, यहाँ पे ग्रीन ग्रीन जा रहा है। देखिए यहाँ पे बोल दिया कि सेंडिंग सक्सेसफुल, यहाँ पे बोल दिया ना फाइल सक्सेसफुली ट्रांसफर, यानी कि फाइल ट्रांसफर हो चुका है, मेरे मोबाइल में भी यहाँ पे आ गया। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो देखिए वो जो फोटो था यहाँ से नहीं दिखाएगा तो गैलरी से दिखा देगा। मैं गैलरी ओपन करता हूँ तो यहाँ पे अभी दिखा देगा किधर गया फोटो। देख सकते हैं ब्लूटूथ के फोल्डर में ये वाला है, ब्लूटूथ के फोल्डर में यही फोटो था, तो यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो इसी तरह दोस्तों आप फोटो वीडियो जो भी सेंड करना चाहते हैं सेंड कर सकते हैं। तो चलिए मैं अब मोबाइल से सेंड करके दिखाता हूँ आपको अपने कंप्यूटर में, ठीक है। तो यहाँ से आपको यहीं पे क्लिक करना, जो भी चीज करना सेंड या रिसीव, इसी आइकन पे क्लिक करना। तो इस आइकन पे कर देना है क्लिक। अब यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा रिसीव फाइल, क्योंकि मैं अगर है सो मोबाइल से कंप्यूटर में सेंड करना चाहता हूँ तो मुझे अगर यहाँ पे रिसीव फाइल पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे छोड़ देना, इस तरह आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं अपने मोबाइल से एक फोटो ही सेंड करता हूँ, क्योंकि फोटो जल्दी सेंड हो जाता है, ठीक है। तो मैं इस फोटो को ले लेता हूँ। उसके बाद यहाँ से शेयर वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ब्लूटूथ में कर देना है क्लिक। तो यहाँ से ब्लूटूथ में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका कंप्यूटर का जो भी नाम रहेगा वो आ जाएगा, ठीक है। जैसे मेरा दिनेश पीसी है तो आपका जो भी रहेगा वो आ जाएगा। तो आपको कर देना है उसमें क्लिक।
उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बोल दिया सेंड ए फाइल, और यहाँ पे देख सकते हैं तुरंत आ गया, एक सेकेंड भी नहीं लगा, तुरंत यहाँ पे झपाक से आ गया। और यहाँ पे बोल रहा है लोकेशन कि यहाँ पे जाके सेव होगा। यहाँ पे देख सकते हैं लोकेशन दिखा रहा है कि यहाँ पे फाइल सेव होगा। यदि आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे ब्राउजर में क्लिक करके यहाँ पे आप है सो चेंज कर सकते हैं। जिस भी फोल्डर में या जिस भी जगह में, जिस भी ड्राइव में आप है सो रखना चाहते हैं वहाँ पे यहाँ पे आप है सो फोल्डर को चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं यू के फोल्डर में सेव करना चाहता हूँ तो इसमें सेलेक्ट करके ओके कर देता हूँ, तो इसी फोल्डर में अब ये जो फोटो है वो सेव हो जाएगा, ठीक ना। मैंने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद यहाँ से कर देता हूँ फिनिश। तो अभी जो फोटो मैंने यहाँ पे सेंड किया, देखिए यहाँ पे जाके दिखा देता हूँ, देख सकते हैं इस फोल्डर के अंदर ये फोटो जो है वो आ गया है। इसी तरह दोस्तों आपको जो भी सेंड करना हो वो सेंड कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो चलिए मैं एक गाना सेंड करके आपको दिखाता हूँ कंप्यूटर से मोबाइल में। तो यहाँ पे क्लिक करता हूँ सेंड फाइल में, उसके बाद यहाँ पे ये मेरे मोबाइल का यहाँ पे नाम बता रहा है, यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ब्राउजर में जाता हूँ और यहाँ से एक ऑडियो में ले लेता हूँ। चलिए मैं इसी ऑडियो को ले लेता हूँ, ये डेटा चेक, ये कोई ऑडियो होगा तो मैं इसी ऑडियो को ले लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ओपन में कर देता हूँ क्लिक, तो यहाँ पे आ गया। उसके बाद यहाँ से कर देता हूँ नेक्स्ट, तो यहाँ पे मेरे मोबाइल में भी रिसीव का एक्सेप्ट का मैसेज आएगा, देख सकते हैं आ गया है। तो यहाँ पे कर देता हूँ एक्सेप्ट पे क्लिक, तो देखिए यहाँ पे जो मैंने वहाँ से ऑडियो सेंड किया था वो आना स्टार्ट हो गया। यहाँ पे ग्रीन ग्रीन बढ़ रहा है, तो ये पूरा कंप्लीट होगा तो यहाँ पे मेरे मोबाइल में आ जाएगा। अभी वो जो गाना मैंने सेंड किया था ऑडियो वाला, देख सकते हैं यहाँ पे सक्सेसफुल बता दिया। तो इसी तरह दोस्तों आपको जो भी सेंड करना हो मोबाइल से पीसी में या पीसी से मोबाइल में, बहुत ही आसानी से आप सेंड कर सकते हैं दोस्तों। मुझे नहीं लगता है कि कोई प्रॉब्लम होगा सेंड करने में। यदि कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो मुझे कमेंट करके बोलिए, मैं अलग से वीडियो बना के आपको डिटेल पूर्वक बता दूंगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। और दोस्तों यदि आपको कोई सवाल हो ब्लूटूथ से रिलेटेड तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।